दोस्तों गराब भी सूरे कुमर यादव और संजू सेमसन को बेहत कदरनाग खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों आज भारत और साउथ अफरिका के बीच तीन मैचों की टी-20 सीरीज का दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट मुकाबला केला गया और मैच में तो रुमांच की सारी हदे ही पारोगे जहां पहले भारत के विद्वनसक, बल्लिबाजो, कप्तान सूर्या से लेकर संजो सेमसन और रिंकू सिंग का तूफान देखने को मिला तो हार्दिक पांडिया ने तो अपने बल्ले से ऐसा हाहा कार मचाया देखने वालों की आँखे फटी की फटी रह गे तो हैसे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे भारत और साउथ अफरिका के दूसरे टी-20 का रॉंग टेकर देने वाला पूरा हाईलाइट जहां टीम इंडिया इस मैच को जीत कर सीरीज में शांदार शुरुआत करना चाहती थी वाइस मैदान पर साउथ अफरिका के कप्तान एडन मारकरम ने टॉस जीत कर पहले गेन बाजी करने का फैसला किया और टीम इंडिया को पहले बल्ले बाजी करने के लिए आमंतरित किया जिसके बाद में भारती टीम पहले बल्ले बाजी करने के लिए मैदान पर आई भारती टीम के लिए बारी की शुरुआत करने के लिए आज एक नई ओपनिंग चोड़ी मैदान पर उत्री भारत के लिए जब इशेक शर्मा के साथ में संजो सैमसन मैदान पर उद्रे इन दौनों पर टीम इंडिया को एक बहतरीन शुरुआ दिलानी की सिमेदारी थी जहां इन दौनों ने शुरू के दो ओवर तक समभल कर बनेबाजी की और सिंगल डबल से पारी को आगे बढ़ाया हालागी शुरू में साथ अफरिका के गेंबाजों ने भी कसी हुई गेंबाजी की लेकिन दो ओवर के बाद में इन दौनों ने अपने गेर बदल दिये खास तोर पर पिछले मैच के हीरो संजु सेमसन ने एक बार फिर से अपने रादे साफ तोर पर जाहिर कर दिये जहां संजु ने पहले तो तीसरे ओवर में दो तूफानी चखके और एक चौक का लगाया वहीं उसके बाद चौते ओवर में संजु और अभिशेख शर्मा दौनों ने एक एक चखका लगा कर पूरी तरह से साउथ अफरिका के गेंदासों के उपर काउंडर अटेक कर दिया इन दौनों की बनेबाजी से पूरी तरह से साउथ अफरिका की टीम दबाव में दिख रही थी वहीं पावर प्ले के अंतिम ओवर में संजु ने एक बार फिर से केशव महराज को टार्गेट किया और इस ओवर में भी संजु ने दो लगातार स्टेडियम पार का गंचुम्बी छटके ठोक कर अपनी हाफ सैंचुरी पूरी कर ली सिर्फ 21 गेंदो पर इस तरह से पावर प्ले के समाब दोने तक भारत की टीम ने 71 रन बना लिये थे अब कहीं न गहीं संजु और अभिशेक शर्मा की ये साज़दारी भारत को एक बड़े स्कोर तग ले जा रहे थी काफी अच्छी लैमे दिख रहे थे और कड़क शॉट खेल रहे थे फैंस भी भारत की बल्ले बाजी का भरपूर फायदा उठा रहे थे इस तरह से अब 10 ओवर की समाब्धी तक इंडिया ने 108 उन बनाए लेकिन उसके बाद में कुछ ऐसा हुआ जो किसी भी भारती ने नहीं सोचा था जी यहां दोस्तों पारी के ग्यार वे ओवर में पहली गेंद पर तिलक बड़ा शॉट खेलने के लिए गए लेकिन उनको जराल कुछ जे ने अपने जाल में भशा लिया और भारत को दूसरा जटका दे दिया बड़ा दें कि तिलक ने टीम इंडिया के लिए सिर्फ साथ गेंदों में तेरा रंग की पारी केली जिसके बाद में बल्ले बाजी करने के लिए हार्दिक पांडिया ने तो अपने बल्ले से गदर ही मचा दिया आते इस खेलाडी ने कुएट से की लगाता हर तीन गेंद पर तीन तूफानी चक्के जड़कर अफरिकी में खेमे में हर कंप मचा दिया तो फिर संजु सैंसें के साथ मिलकर उन्होंने तो साउथ अफरिका की नाक में दम कर दिया खास तोर पर हार्दिक तो सर पर कफन बांग कर उतरे थे लेकिन दोस्तों की ये रन्ली थी ज्यादा लंबी नहीं चली जहां हार्दिक पांडिय केबल बारा गेंद पर अरतिस रनों की खौफनाक पारी खेल कर वापस लौट गए इस दर्मियान उनके बल्ले से चार तूफानी चक्के भी निकले थे जिसके बाद में बल्ले बाजी करने उतरे टी-20 के नंबर वन खिलाडी खुद कप्तान सूरे कुमारी आदव अब सूरे और संजू पर कीम को एक अच्छे स्कोर तक पहुँचाने की सिमेदारी थी जहां आपको बता दे कि इन दौनों ने दो विकेट किरने के बाद में सूच बूच के साथ में बल्ले बाजी की और सिंगल डबल सिपारी को आगे बढ़ाया हला कि 15 वे ओवर में जरूर एक बार फिर से संजू सैमसन ने अपने हाथ खोले और इस ओवर में संजू के बल्ले से एक चौक का और दो ताबर तोड़ चक्के देखने को मिले अब संजू एक बार फिर से अपने शतक की और तेजी से बढ़ रहे थे वहीं 15 वे ओवर की समाप्ती तक इंडिया वे स्कोर भी 170 रन तक पहुंच गया था लेकिन 16 वे ओवर में आखिर कार भारत को बड़ा जटका लगी गया इस ओवर में संजू बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में केशो महराज का शिकार बन गए बता दे कि संजू सेमसन ने इंडिया के लिए 44 गेंट पर 80 रंग की पारी खेली जाएंस पारी में संजू सेमसन के बल्ले से 7 चक्के और 5 चौके निकले उसके बाद में सूरिया का साथ देने के लिए मैच फिनिशर रिंकू सिंग मैदान पर उत्रे इनको बखुबी पता था कि इनको लास्ट में कैसे बल्ले बाजी करनी है जहाँ आपको बता देगी आदे ही रिंकू ने दूसरी गेन पर एक गगन चुम्बी चबका जड़ दिया और अपना इंटेंट साफ जाहर कर दिया जिसके बाद सूरिया ने भी अपने हाथ खोले और सूरिया ने बल्ले से 3 टाइमिंग बरे चौके निकाले वही रिंकू और सूरिया ने अटारवे ओवर में अपनी टीम के स्कोर को भी 200 रन के पार पहुँचा दी अब कहीं ना कहीं पूरी तरह से साउथ अफरीका बैक फूट पर नज़र आ रहे थी जिसके बाद अंतिम के 2 ओवर में इन दोनों ने जो बल्ले बाजी की वह वाकिए में देखने लायक थी इन दोनों ने अंतिम के 2 ओवर में 40 रन कूट डाले जहां अंतिम के 2 ओवर में रिंकू ने बल्ले से 2 तूफानी तीन तूफानी चक्के उन से देखने को मिले तो वहीं कप्तान सूर्या ने भी दो आस्मानी चक्के और एक चौक का लगाया इस तरह से टीम इंडिया ने पहले बल्ले बाजी करते हुए बीस ओफर में दो से क्यावन रन बनाए जा भारत के लिए रिंकू ने एक बड़ा असा बड़ा फिर से फिनिशिंग टच देते हुए उननिस गेंदों पर त्रेपल रन बनाए इस दर्मियान उनके बल्ले से चेक खतरनाग चक्के भी निकले थे वे शुर्याने बी